नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल NK Concepts. अगर आप कोई नई ओवन खरीदने के बारे में सोच रहे हैं, आपको लगता है कि आपको Microwave की ज़रूरत है और आप परचेज करने जा रहे हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें और आखिर तक देखिए। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि हमें नए नए पर्सन को माइक्रोवेव्स के बारे में जानकारी तो होती नहीं है। वो रैंडमली कोई भी Microwave परचेज करता है या फिर दुकानदार होता है उसको मैनिपुलेट करके कोई भी Microwave चिपका देता है जिसका उसका कोई यूज़ ही नहीं होता है और अच्छे खासे पैसे उससे वसूल कर लेता है। तो मैं चाहूँगा कि आप ये वीडियो पूरा देखिए और अच्छी खासी जानकारी लेकर जाएं कि आपको किस Microwave की ज़रूरत है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे साइज़ की। तो साइज़ तो दोस्तों आपकी जो फैमिली है उसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप दो से तीन परसेंट एक फैमिली में तो आपको 25 लीटर से कम का ही Microwave लेना चाहिए, इससे बड़ा आपका कोई यूज़ नहीं होगा। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप 25 से ज़्यादा लीटर का Microwave ले सकते हैं। तो साइज़ डिपेंड करता है आपके फैमिली साइज़ के ऊपर। अब बात करते हैं Microwave के टाइप्स के बारे में। अगर आप अमेज़न फ्लिपकार्ट पे भी सर्च करेंगे तो नंबर ऑफ टाइप की Microwave आपके सामने नज़र आ जाएंगी। आपको पता ही नहीं चलेगा, देखने में आपको सब एक जैसी लगेंगी मगर आपको पता ही नहीं होगा आपको कौन सी परचेज करनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं सोलो Microwave के बारे में। सोलो Microwave Microwave टेक्नोलॉजी पर काम करती है, जिसमें Microwave रेडिएशंस होती हैं आपके फूड के ऊपर जाती हैं और उसे गर्म कर देती हैं। ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। और इस सोलो Microwave के अंदर आप मेटल के बर्तन यूज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए अलग से प्लास्टिक क्रॉकरी आती है जो कि Microwave सेफ होती है, या फिर आप सिरामिक के बर्तन आप यूज कर सकते हैं। मेटल का बर्तन अगर आप यूज करेंगे तो आपका फूड अच्छे से गर्म नहीं होगा। इसके कुछ फ़ायदे हैं और कुछ नुकसान भी हैं। सबसे पहले फ़ायदे की बात कर ली जाए तो सोलो Microwave है ये बहुत ही सस्ती होती है as compare to convection microwave, जिसके बारे में मैं आपको आगे बता दूंगा। इसका जो कॉस्ट होगी अराउंड आपको तीन चार पाँच हज़ार में बड़े ही आराम से आपको देखने को मिल जाएगी। इसका अगला फ़ायदा ये होता है कि ये बहुत ही फास्ट काम करती है, यानी काफ़ी फास्ट आपके खाने को गर्म कर देती है। आपने रखा और कुछ मिनट के बाद आप निकाल लीजिए, आपका खाना खाना अच्छे तरीके से गर्म हो जाता है। और इस Microwave का आप यूज कर सकते हैं डीफ्रोस्टिंग के लिए, क्योंकि दोस्तों आपको अच्छे से मालूम है कि खाने को लंबे समय तक ठीक और फ्रेश बनाए रखने के लिए हम उसे डीप फ्रीज करते हैं, यानी जीरो से भी नीचे टेम्परेचर पर उसको स्टोर करते हैं, मगर उसको यूज करने से पहले हमें उसे डीफ्रोस्ट करना होता है। तो ये Microwave बहुत ही अच्छा काम करती है डीफ्रोस्टिंग के लिए भी। और जैसा कि आपको मालूम है कि ये Microwave टेक्नोलॉजी पे काम करती है, इसमें एक छोटा सा मैग्नेट्रॉन होता है जो Microwave रेडिएशन छोड़ता है, इसलिए इसका साइज भी और जो माइक, बाकी Microwave है उनके मुकाबले काफ़ी छोटा होता है। अगर आपके किचन में स्पेस कम है तो ये Microwave आपके लिए है। और इसका जो मेन काम है वो प्री हीटिंग का होता है। आप किसी भी शॉप पर जाइए जहां पर खाना पहले से बना हुआ होता है, जैसे कि समोसा हो गया, पेटीज हो गई, वो क्या करते हैं सीधा उठाएगा और अपनी ओवन में रख देगा और आपको गर्म कर कर दे देगा। तो वहां पर मोस्ट ऑफ द टाइम यही Microwave आपको देखने को मिलती है, क्योंकि इस Microwave का जो मेन पर्पस है वो खाने को प्री हीट करना है। उसके अलावा ज़्यादा कुछ Microwave कर नहीं पाती है। क्या क्या ये Microwave नहीं कर सकती है हम जानेंगे इसके जो कॉन्स हैं, यानी क्या क्या इसमें कमियां हैं।
इसमें आप ग्रिलिंग नहीं कर सकते हैं। अगर आपको ग्रिलिंग पसंद है तो ये Microwave आपके लिए नहीं है। इसमें आप बेकिंग नहीं कर सकते हैं, पिज़्ज़ा नहीं बना सकते हैं और उसके अलावा जो डिफरेंट आइटम है केक्स वगैरह वो आप कुछ नहीं कर पाएंगे इसमें। मैंने देखा यूट्यूब पर कुछ वीडियो अवेलेबल हैं जो आपको केक बनाकर भी दिखा रहे हैं, पिज़्ज़ा बनाकर भी दिखा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यार, जुगाड़ टेक्नोलॉजी से आप कुछ भी बना लो वो कोई बात नहीं है, मगर आप कोई चीज़ प्रॉपर प्रोसेस से बनाएंगे तो आपको प्रॉपर उसका टेस्ट भी मिलेगा। सिर्फ ऐसा ही नहीं कि देखने में वो चीज़ सेम है और आपको टेस्ट भी वैसा ही मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। देखने में हो सकता है आप बेकिंग करके आपको दिखा दे, आपको केक बना के दिखा दे, मगर वो टेस्ट आपको नहीं आएगा। पिज़्ज़ा भी बनाने की कोशिश करेंगे बन जाएगा, मगर उतना अच्छा आपको वो लगेगा नहीं, क्योंकि Microwave बेकिंग और ग्रिलिंग के लिए है ही नहीं। उसके बाद जाते हैं OTG microwave. OTG की फुल फॉर्म होती है ओवन, टोस्टर और ग्रिलर, यानी इसमें आप केक बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी केक बनेगा। ये तो बिल्कुल टेस्टेड एंड ट्रायल है, बहुत अच्छा केक बनता है। उसके अलावा ग्रिलिंग करना चाहते हैं आप तो इसमें ग्रिलिंग भी बहुत ही अच्छा हो जाता है, बेकिंग भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप इसमें खाना गर्म करना चाहते हैं तो आपका खाना भी बड़े आराम से गर्म हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात, ये जो OTG Oven है ये बहुत ही चीप होती है, बहुत ही सस्ती होती है, आपको ढाई तीन हज़ार रुपये में भी आपको मिल सकती है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं इसको ओवन क्यों बोला मैंने, Microwave क्यों नहीं बोला, क्योंकि दोस्तों इसमें Microwave टेक्नोलॉजी है ही नहीं, इसको Microwave कहना ही गलत है। देखने में बिल्कुल सेम लगेगा मगर ये Microwave नहीं होती है। इसके अंदर कोई मैग्नेट्रॉन नहीं होता कि जो कि रेडिएशन आपकी इमिट करेगा, आपका खाना गर्म होगा, ऐसी कोई टेक्नोलॉजी इसमें है नहीं। इसमें टॉप में एक रोड होती है और नीचे एक रोड होती है, एक हीटिंग कॉइल होती है जो जलती है, इलेक्ट्रिसिटी से जलेगी आपकी और आपके खाने को गर्म करेगी। तो ये इसको ओवन बोलेंगे, इसको Microwave हम नहीं बोलेंगे। तो इसके नुकसान क्या हैं? तो दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है इसमें मैग्नेट्रॉन नहीं होता, हीटिंग कॉइल्स होती हैं जो कि स्पेस ज़्यादा लेती हैं, यानी एक नॉर्मल सोलो Microwave के मुकाबले इसका जो साइज़ होगा वो थोड़ा सा बड़ा होगा। और Microwave की तरह इसमें जो खाना आप गर्म करेंगे ना तो इतना जल्दी नहीं होगा, ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग रहेगा। उसके अलावा Microwave की तुलना में इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन इसका थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। और दोस्तों मैं आपको तभी रिकमेंड करूंगा कि OTG microwave आपको क्यों लेने चाहिए। अगर आप ज़्यादा Microwave का यूज़ नहीं करते, कभी कभार केक बना लिया, बिस्किट्स बना लिए, कुछ ग्रिलिंग कर ली, तो ये आपके लिए बिल्कुल ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन थोड़ी सी ज़्यादा है मगर इतनी ज़्यादा भी नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इसका जो कॉस्ट है और बाकी Microwave का जो कॉस्ट है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। तो सारे काम इसमें पॉसिबल है। मेरे हिसाब से अगर आपका बजट टाइट है तो आपको OTG microwave ही लेनी चाहिए। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको फर्दर कौन सी Microwave लेनी चाहिए। और इसमें आपको बहुत ज़्यादा कुकिंग मोड नहीं मिलते हैं, जैसे कि आप देखेंगे, मैं आपको आगे फर्दर बता दूंगा कि convection Microwave में आपको बहुत सारे कुकिंग मोड मिल जाते हैं, मगर इसमें नहीं मिलता है। इसमें आपका एक्सपीरियंस काम आएगा कि कितने टेम्परेचर पर आपको ओवन को सेट करना है, कितने टाइम के लिए आपको किसी स्पेसिफिक फूड को पकाने के लिए आपको टाइम उसको देना चाहिए। अब लास्ट एंड फाइनल बात करते हैं convection Microwave की।
मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये Microwave आपको तब लेनी चाहिए अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है, आपके पास पैसे हैं, आप ऑल इन वन यानी आपको बेकिंग करनी है, ग्रिलिंग करनी है, प्री हीटिंग भी फास्ट करनी है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी Oven चाहिए, बहुत तरह की कुकिंग मेनू आपको इनबिल्ड Microwave में चाहिए। अगर आपका बजट आठ दस पंद्रह हज़ार रुपये का है तो बिल्कुल आपको convection microwave ही लेना चाहिए। इसको लेने के बाद आपको रिग्रेट बिल्कुल नहीं होगा। तो दोस्तों सारे काम आप OTG में भी कर सकते थे, मगर ये टेक्नोलॉजी लेटेस्ट है, उसके अलावा खाना भी फास्ट गर्म करती है। तो आपको अगर आपके पॉकेट अलाउ करता है तो मेरे हिसाब से आपको यही Microwave लेनी चाहिए। सबसे पहले इसका फ़ायदा बता देता हूं मैं आपको। जो सोलो Microwave थी और OTG microwave थी, दोनों को कंबाइन कर दिया जाए तो आपकी बनती है convection microwave. यानी इसमें आप कोई भी फूड गर्म कर सकते हैं, केक बना सकते हैं, पिज़्ज़ा गर्म कर सकते हैं, प्री हीटिंग कर सकते हैं, वो भी बड़ी फास्ट होगी। इसमें एक मैग्नेट्रॉन दिया होता है जो आपकी Microwave रे जो रेज है वो इसको इमिट करेगा। उसके अलावा इसमें हीटिंग कॉइल्स भी दी होती है, यानी एक कंबाइन बोल सकते हैं इसको OTG का और आपका जो सोलो Microwave थी उन दोनों का कंबाइन वर्जन है। तो दोस्तों मेरी तरफ से फाइनल वर्डिंग ये रहेगी कि मेरे हिसाब से आपको सोलो Microwave नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि उसके अलावा मेरे हिसाब से आपको OTG ले लेना चाहिए, क्योंकि इसमें आप हर तरह का खाना बना सकते हैं। मगर आपको बहुत ही ज़्यादा प्री हीटिंग करनी होती है, बार बार चीज़ों को गर्म करना होता है। आपकी एक शॉप है जिसमें आपका कस्टमर आता है और आपको इमीडिएट उसको खाना गर्म करके देना होता है, तो सोलो Microwave लीजिए। वरना अगर आप घर के यूज़ में आप ज़्यादा यूज़ नहीं करते, कभी कभार एक आध वीक में एक दो बार, दो तीन बार आप केक बनाते हैं, बिस्किट बनाते हैं, तो आपको OTG microwave लेनी चाहिए। अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है, आपकी जेब में पैसे हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आपको चाहिए, आपको एक लुक अच्छी सी चाहिए, कोई आके देखे बोले अरे वाओ बहुत ही अच्छी Microwave है, तो मेरे हिसाब से आपको convection microwave में जाना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें, और ऐसी वीडियो हम आपके लिए आगे भी लेके आते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ।